हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं ललित, रिया टेक्निकल लैब में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कमाल का फोटोशॉप। उसमें सब कुछ हो जाएगा, रिटचिंग हो जाएगा, मेकअप हो जाएगा, शार्पनेस बढ़ जाएगा, कंट्रास्ट बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ये कमाल का फोटोशॉप है, इसे कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे यूज करना है इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें, यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे जा करके ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचता रहे। मैं इसी तरह का वीडियो हमेशा लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको हम बता दें, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक पे आप क्लिक करिएगा तो आपको इस तरह से एक रार फाइल मिल जाएगी। रार फाइल मिलने के बाद आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है, एक्सट्रैक्ट फाइल करनी है। उसके बाद इसमें पासवर्ड लगा हुआ है, ठीक है। अभी हम वीडियो के लास्ट तक आपको हम पासवर्ड बता देंगे, ठीक है, कि इसमें का पासवर्ड क्या है। तो जैसे हम इसमें का पासवर्ड डाल लेते हैं। पासवर्ड डालने के बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको इस तरह से एक फोल्डर मिल जाएगा। तो डाउनलोड करिएगा तो इस तरह से रार फाइल मिल जाएगी। जब एक्सट्रैक्ट करिएगा तो आपको इस तरह से एक फोल्डर मिल जाएगा, ठीक है। तो इसे कैसे इंस्टॉल करना है, इसको हम जैसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आप देख पा रहे हैं ये PhotoDiva 3.0 है, ठीक है। इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद इसमें दो फाइलें हैं। आप पूरा वीडियो देखिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा कि किस तरह से इसे इंस्टॉल करना है और किस तरह से इसे रजिस्टर करना है। तो पहले हम लोग इंस्टॉलेशन कर लेते हैं, उसके बाद रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको किस तरह से काम करना है वो हम बता दे रहे हैं। तो ठीक है, तो जैसे हम मान लीजिए सेटअप पे डबल क्लिक किए, डबल क्लिक करने के बाद यस नो का परमिशन मांग रहा है, आपको यस करना है। उसके बाद ओके कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है, I accept कर लेना है, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है, फिर से नेक्स्ट कर देना है, फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है, फिर इंस्टॉल पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप देख पा रहे हैं ये हमारा इंस्टॉलेशन हो रहा है। तो आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये पूछ रहा है लॉन्च करना है या नहीं करना है, तो हमें अभी लॉन्च नहीं करना है, अनचेक कर दे रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ से फिनिश कर दे रहे हैं, ठीक है। ये हमारा इंस्टॉलेशन हो चुका है। अब इसे हमें क्या करना है, रजिस्टर करना है, यानी इस फोटोशॉप को हमें रजिस्टर करना है। तो रजिस्टर कैसे करना है, आप देख पा रहे हैं आपको यहाँ से एक रिप्लेस फाइल दिख रही है, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको जो ये फोल्डर दिख रहा है, ये जो आइकॉन दिख रहा है, आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसे हम मिनिमाइज करते हैं। मिनिमाइज करने के बाद इस इस आइकॉन पे आते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ओपन फाइल लोकेशन, ठीक है। आपको यहाँ क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये आप वहाँ पहुँच चुके हैं जहाँ आपकी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है, ठीक है। जहाँ आपका फाइल इंस्टॉल है सी ड्राइव में, प्रोग्राम फाइल में, वहाँ ये पहुँचा देगा। आपको क्या करना है, यहाँ खाली जगह पे आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद पेस्ट कर देना है। आप देख पा रहे हैं ये रिप्लेस का ऑप्शन मांग रहा है, आपको स्किप नहीं करना है, ये आपको ध्यान रहे। यहाँ से रिप्लेस कर देना है। रिप्लेस करने के बाद ये देखिए स्किप करने के लिए कह रहा है, कैंसिल करने के लिए कह रहा है और कंटिन्यू। तो हमें ना ही स्किप करना है ना ही कैंसिल करना है, हमें यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारा रिप्लेस हो चुका है। अब इसे हमें क्या करना है, क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद हम इसे ओपन अप करते हैं। डबल क्लिक किए, ये पहली बार कुछ इस तरह से खुलेगा। आप देख पा रहे हैं ये हमारा ओपन हो चुका है, ठीक है। और ये देख पा रहे हैं एक मैसेज आया हुआ है, ये आप यहाँ पे क्लिक करके इसके अदर फीचर पे भी पहुँच सकते हैं, जैसे अदर सॉफ्टवेयर पे भी पहुँच सकते हैं। अपडेट वर्जन जो आया होगा इस समय का, उस पे आप पहुँच सकते हैं और वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ से आप डाउनलोड करिएगा तो परचेज करने के लिए मांगेगा, लेकिन जो हम आपको सॉफ्टवेयर दे रहे हैं ये बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो हम इसे कैंसिल कर दे रहे हैं। और उसके अलावा आपको हम दिखा दें, आप यहाँ से ओपन फोटो कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ से आप फाइल पे जा कर के यहाँ से ओपन फोटो कर सकते हैं, ठीक है। आपको जहाँ से इजी लगे वहाँ से ओपन करा सकते हैं। तो मान लीजिए हमें यहाँ से ही ओपन कराना है तो हम इस पर एक बार क्लिक करते हैं। ये ब्राउज, ये हमारा ब्राउजिंग के लिए खुल गया है। तो हमारे पास डेस्कटॉप पे एक डेमो की पिक्चर पड़ी हुई है, हम वहाँ से एक पिक्चर उठा लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये हम फोटो उठा ले रहे हैं, आप देख पा रहे हैं ये प्रोसेसिंग हो रहा है, ठीक है। आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। ये हमारा प्रोसेसिंग हो चुका है, ठीक है। यहाँ से आप देख पा रहे हैं एडिट में है, यहाँ से कंपेयर कर सकते हैं कि हमारी बिफोर क्या थी और आफ्टर क्या है, ठीक है। और यहाँ से फिर ओरिजिनल भी आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आप देख पा रहे हैं यहाँ वन बाई वन में कर सकते हैं, यहाँ से फेस आप ले आ सकते हैं, यहाँ से आप रिसाइज कर सकते हैं। उसके अलावा आप यहाँ से जूम कम बेसी कर सकते हैं, आप देख पा रहे हैं जूम का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप कम बेसी कर पाएंगे, ठीक है।
उसके अलावा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कोने पे यहाँ रीसेट का ऑप्शन आता है, उसके बाद यहाँ से अनडू का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो हमें काम अब करना है, किस तरह से इसे सजाना है इस फोटो को, हमें ये देखना है, ठीक है। हम पहले एडिट में आ जाते हैं। एडिट में आने के बाद आप देख पा रहे हैं ये सिंगल हमारा फोटो हो चुका है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से ऑटो रिटच है, इसको हम एक बार ओपन करते हैं तो आप देख पा रहे हैं ये पहले से प्रीसेट बना हुआ है, ठीक है। जैसे हम इस पर एक बार क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक आप देख पा रहे हैं ये फोटो जूम हो चुका है, ठीक है। और यहाँ से प्रीसेट देखिए बना हुआ है, जैसे आपको जो इसमें से बेस्ट लगे आप उस पर क्लिक करके रख सकते हैं। आप देख पा रहे हैं चेहरे की तरफ आप देखिए चेंजेस हो रहा है, ठीक है। जो आपको इसमें से फेस अच्छा लगे उस पर आप क्लिक करके रख सकते हैं। देखिए जहां हम क्लिक कर रहे हैं वो ऑटोमेटिक फ़ोटो चेंज हो जा रहा है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो हमें कैंसिल कर लेते हैं। फिर से ऑटो रिटच में आते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ से कस्टम सेटिंग है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कस्टम सेटिंग है, यहाँ पे क्लिक करते हैं। अपने हिसाब से आप यहाँ से स्मूथ बढ़ा सकते हैं, आप देख पा रहे हैं कम बेसी कर सकते हैं, यहाँ से रेडनेस कर सकते हैं। लाइट आपके चेहरे पे यदि लाइट है तो यहाँ से आप कम कर सकते हैं। जैसे हम देखिए यहाँ पे बढ़ा दिए तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ब्राइट ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। हम इसे जितना आपको चाहिए आवश्यकता अनुसार उतना ही रखिए, ठीक है। आप यहाँ से स्किन टोन माउंट कर सकते हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं चेंज हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ से आप शार्पनेस दे सकते हैं, आप देखिए यहाँ से कंट्रास्ट बढ़ा सकते हैं, डार्क स्केल आप इधर उधर कर सकते हैं, जैसे आप देख पी आप देख पा रहे हैं, या आँख के सीधे में आप देखिएगा तो देखिए कम बेसी हो रहा है, ज़्यादा कर देंगे तो अच्छा नहीं दिख रहा है, ठीक है। इसको अपने हिसाब से आप रख सकते हैं, आपको शार्पनेस मिल जाएगा। यहाँ से कंट्रास्ट है, यहाँ से आप देख पा रहे हैं यहाँ से लिप लिप्स का यहाँ से आप शार्पनेस बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, कंट्रास्ट कर सकते हैं। यहाँ से हम बढ़ा रहे हैं तो शार्पनेस आप देख पा रहे हैं बढ़ रहा है, यहाँ से कम कर रहे हैं तो ये कम हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ से कंट्रास्ट है, यहाँ से आप अपने कलर को चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे चेंज हो जा, चेंज हो पा रहा है। देखिए कुछ इस तरह से। देखिए यहाँ से सिचुएशन आप कम बेसी कर पाएंगे। देखिए जैसे हमें ज़्यादा बढ़ाना है, रेडनेस करना है या कलर ज़्यादा करना है तो हम प्लस की तरफ करेंगे, नहीं तो माइनस की तरफ करेंगे। आप देख पा रहे हैं, तो हमें थोड़ा प्लस की तरफ ही रखना है। यहाँ से लुमिनेंस है, आप देख पा रहे हैं, यदि बढ़ाएंगे तो ये बढ़ेगा, घटाएंगे तो ये घटेगा। आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये हो सकता है। दूसरे नंबर पे हम लोग आते हैं। दूसरे नंबर पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फेस के लिए है। चलिए पहले हम लोग फेस पे काम करके देखते हैं। जैसे हम क्लिक किए तो ये डिटेक्ट कर रहा है, फेस को डिटेक्ट कर रहा है। आप देख पा रहे हैं ऑटोमेटिक जूम हो गया। और यहाँ से आप वीडियो ट्यूटोरियल आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपको यहाँ पे काम करना है, ठीक है। यहाँ से आप देखिए फेस वाइट बढ़ाते हैं, आप देख पा रहे हैं मोटा पतला हो रहा है। देखिए फेस की तरफ आप देखिए ये मोटा पतला हो रहा है, ठीक है। यहाँ से आप अपना मोटा पतला कर सकते हैं। ये आई साइज है, आप देख पा रहे हैं, ये आप बढ़ाइएगा तो ये आप देख पा रहे हैं आंखें बड़ी बड़ी हो जा रही हैं, और इधर माइनस की तरफ करिएगा तो आंखें छोटी छोटी हो जा रही हैं। आप देख पा रहे हैं, जितना आपको चाहिए अपने फेस के हिसाब से आप रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप एंगल देख सकते हैं। देखिए आपकी आंखें कुछ रोटेट हो रही हैं, आप देख पा रहे हैं। तो इसे हम जीरो ही रखते हैं। उसके बाद ये डिस्टेंस, जो आंख का डिस्टेंस है, थोड़ा दूर हो जाएगा, इधर करिएगा थोड़ा पास हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से ये काम करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से नॉइज़ में आते हैं। यहाँ से वाइड है, आप देख पा रहे हैं ये नॉइज़ मोटा हो रहा है, पतला हो रहा है, मोटा हो रहा है, पतला हो रहा है, ठीक है। और उसके बाद ये हाइट है, आप देख पा रहे हैं यहाँ से नाक को लंबी करनी है, छोटी करनी है, लंबी करनी है, छोटी करनी है, ठीक है। तो यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से लिप्स साइज है, आपको बता दें यहाँ से आप देख पा रहे हैं लिप्स में आते हैं। लिप्स में ये साइज है, जैसे मोटा करना है, पतला करना है, मोटा करना है, पतला करना है, तो इस तरह से आप अपने लिप्स को मोटा पतला कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप, उसके बाद यहाँ से वाइड में आते हैं, आप देख पा रहे हैं ये बड़ा हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद स्माइल में आते हैं, आप देख पा रहे हैं ये स्माइली, ये स्माइल में हो गया, ये सैड हो गया, ये स्माइल में हो गया, ये सैड हो गया। आप देख पा रहे हैं आपके सामने चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हाइट है, आप देख पा रहे हैं लिप्स को आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं जहाँ इसको सेट करना चाहते हैं आप वहाँ पे देखिए सेट कर सकते हैं। उसके बाद ये चिन्ह है, आप देख पा रहे हैं गले के पास ये काम कर रहा है, ठीक है। देखिए इस तरह से आप काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप देख पा रहे हैं आईब्रो है, यहाँ से हम जैसे देखिए आईब्रो को मोटा पतला करना चाहते हैं तो यहाँ से ये मोटा पतला हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से हाइट है, ऊपर रखना है या थोड़ा नीचे रखना है, ऊपर रखना है या थोड़ा नीचे रखना है, तो यहाँ से ये हो जाएगा। यहाँ से डिस्टेंस है, आप देख पा रहे हैं, यहाँ से पास में रखनी है या थोड़ा दूर करना है, पास में रखना है या थोड़ा दूर करना है, तो यहाँ से आप डिस्टेंस रख सकते हैं। ये कर्व है, आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से ये काम करेगा। जैसे आईब्रो को गोल करना है तो आप यहाँ से कुछ ऐसे करके बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम कैंसिल करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आते हैं हम रेडियंस वाइड साइज पे आते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पे ट्यूटोरियल चल रहा है कि किस तरह से हमें काम करना है, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे तीन बन गया है। आप जहाँ भी इसे मोटा पतला करना चाहते हैं वहाँ पे आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास फुल साइज इमेज नहीं है, चलिए इसको हम, चलिए एक दूसरा फुल साइज का इमेज हम ले ले रहे हैं, उस पर करके हम आपको दिखा दे रहे हैं। जैसे हम ये फ़ोटो ले लिए, आप देख पा रहे हैं ये फ़ोटो आ चुका है। तो जैसे मान लीजिए हम इस पर क्लिक किए और उसके बाद जैसे कमर पे हम लगाते हैं, इसको पहले हम सेट कर लेंगे।
ठीक है, उसके बाद यहाँ से हम माउंट को कम बेसी करेंगे। आप देख पा रहे हैं ये पतला हो गया, ये मोटा हो गया। आप देख पा रहे हैं यदि किसी की कमर मोटी है तो आप यहाँ से पतला और मोटा कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद बैक आते हैं। उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे किसी भी अंग को मोटा या पतला करना हो तो यहाँ से आप क्लिक करिए। आप देख पा रहे हैं ये जैसे शोल्डर पे करके ये देख पा रहे हैं ये ट्यूटोरियल चल रहा है। जैसे मान लीजिए हमें यहाँ मान लीजिए ये शोल्डर को ही बढ़ाना घटाना है, ठीक है, यहाँ पे हम किए। उसके बाद यहाँ से माउंट हम कम बेसी करेंगे तो आप देख पा रहे हैं ये मोटा पतला हो रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद लेग में आते हैं, यहाँ तो पैर दिख नहीं रहा है, ठीक है, तो हम इसे कुछ नहीं कर पाएंगे। उसके अलावा ये स्लिम है, आप देख पा रहे हैं ये स्लिम है। और जैसा आप करना चाहते हैं, मान लीजिए यहाँ पे देखिए ज़्यादा है तो यहाँ से आप खींच करके इसे इस तरह से पतला आप कर सकते हैं अपने आवश्यकता अनुसार। ठीक है, जहाँ से मान लीजिए ये यहाँ से खींच करके इसे बाहर की तरफ हम निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं मेकअप में। मेकअप में हम आपको बता दें, मेकअप का पहले इसमें रिटचिंग में काम हो चुका है, इसलिए मेकअप वाला ये खुलेगा नहीं। ठीक है, फिर कस्टम में आते हैं। उसके बाद ये कॉमन में आते हैं। कॉमन में आने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ से क्रॉप कर सकते हैं, जो भी है जिस साइज में रखना चाहते हैं उस साइज में आकर के क्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप लाइट कलर आप चेंज कर सकते हैं, देख पा रहे हैं जैसे कोई भी लाइट बढ़ानी है या घटानी है, आप देख पा रहे हैं यहाँ से आप अपने इमेज को जैसा रखना चाहते हैं, आप देख पा रहे हैं ये जैसा मतलब अपने इमेज को रखना चाहते हैं वैसा आप रख सकते हैं यहाँ से सब कुछ चेंज करके। ठीक है, उसके बाद यहाँ से कलर्स है, यहाँ से आप अपना कलर चेंज कर सकते हैं। ये ऑरेंज है, रेड है, ठीक है, येलो है, ग्रीन है, आप देख पा रहे हैं ग्रीन पे ही काम करेगा। तो इस तरह से आप अपने इमेज पे काम कर सकते हैं अच्छी तरह से। हम सिर्फ आपको डेमो बताएं कि किस तरह से इस इस सॉफ्टवेयर में काम होगा, ना कि अच्छे से हम फोटो आपको समझाएं, ठीक है। और उसके अलावा कैसे इसे सेव करना है, सेव करने से पहले हम आपको बता दें इस वीडियो का जो पासवर्ड है नाइन सिक्स थ्री टू, ठीक है। तो एक बार फिर से हम आपको बता दे रहे हैं नाइन सिक्स थ्री टू इसका पासवर्ड है। तो आइए हम सेव करना आपको बता दें। यहाँ से आप जाइएगा फाइल पे, फाइल पे जाने के बाद आप यहाँ से सेव एज करिएगा। उसके बाद इसको कहाँ सेव करना है, जैसे मान लीजिए डेस्कटॉप पे सेव करना है तो यहाँ पे हम लोकेशन देते हैं, यहाँ पे नाम हम कुछ चेंज कर दे रहे हैं, ठीक है। इसको हम सेव कर दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ से 90 परसेंट है, हम 100 परसेंट करके यहाँ से सेव कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा सेव हो चुका है। आप देख पा रहे हैं ये कुछ इस तरह से आपका इमेज बन करके आ जाएगा। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे जा करके ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचता रहे। मैं इसी तरह का वीडियो हमेशा लाता रहता हूं।